Hello and welcome friends, आज का ये वीडियो remove method को लेकर किया, इसके पहले हम append method देख चुके हैं, तो चलिया ये start करते हैं, तो सबसे पहले python की id को open कर लेता हूँ, यहाँ पर देख सकते है remove method का मैंने फ्रयोग किया है, ठीक है, अब ये code हमने जो लिखा है, remove से क्या होता है, remove method से होता क्या है, जैसे हमने यहाँ पर list बनाई है, list की पहचान होती है, ये square method, ठीक है, तो ये जो भी हमने list बनाई है, ये list में पहला है mango, दूसरा है pine और तीसरा है wine, तो इनमें से जिसको आपको हटाना हो, ठीक है, यहाँ पर जिसको हमें हटाना था, तो हमने यहाँ mango लिख दिया, अब जब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से save कर लेता हूँ, और फिर इसको run करवाता हूँ, तो यहाँ पर आपको mango नहीं दिखाए पड़ेगा, सिर्फ pine और wine दिखाए पड़ेंगे, तो ये फाइदा है, ठीक है, अब यहाँ पर क्या करता हूँ, एक काम और करता हूँ, यहाँ से save करता हूँ इसे, और इसे run पर click करता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं, A1 को remove किया है, तो यहाँ से pine जो है, remove हो गया है, अगर क्या होगा, अगर मैं A2 को remove करूँ, यहाँ पर देखे, यहाँ पर गए, अब इस बार यहाँ पर A2 कर देता हूँ, तो A2 अगर करता हू और यहां पर गए और यह इस तरह से तो यह देखिए इस बार wine remove गया ठीक है अब जब add करना था तो हम क्या करते थे add करना था तो यहां पर हम simply remove की जगा क्या लिखते थे append लिखते थे अब देखिए कैसे होगा A W P E N D यह append लिख दिया हमने और अब यहाँ पर add क्या करना है वो चीज़ देना होगा ठीक है इसको अटाता हुए रहे यहाँ पर add कर देते हैं kite की ID kite को add कर दिया हमने और यहाँ पर जाकी इसे save कर दिया तो अब जब इसे run कराएंगे तो इनके साथ काइट भी आएगा तो यहाँ पर run पर जाके तो यहाँ पर देख सकते हैं kite भी आ रहा है clear है